CLAT PG का एग्जाम अब हो चुका है और आपका जो रिजल्ट है वो भी 10 तारीख को आ जाएगा। लेकिन आपको ये बात जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसके आगे जो आपका काउंसलिंग प्रोसेस है, जो आपका कट ऑफ है, वो उस हिसाब से आपको क्या सीट, कौन सा कॉलेज मिल सकता है, आपको ऑल्टरनेट ऑप्शन आपके पास क्या क्या है। मान लो प्राइवेट कॉलेज में मेरे जाने का मन हो रहा है, मान लो मुझे कोई और एग्जाम देना है, जैसे भी जो भी आपको करना है, सारी बातें और वो सारी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि काउंसलिंग में स्टूडेंट्स गलती करते हैं, सारी बातें इस वीडियो में हम लोग करेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। और साथ ही में Sambhav Law के चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। अब बिना देरी की वीडियो को शुरू करते हुए सबसे पहले यार ये देख लेते हैं कि आपका जो नंबर है और उसके हिसाब से आपको जो रैंक मिलेगी वो क्या है, because काफ़ी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हैं कि सर ये मेरे इतने मार्क्स हैं, इसमें मुझे क्या, क्या रैंक मिलेगी, क्या होगा, कैसे होगा। तो वो मैं आपको एक बार यहाँ पर क्लैरिफाई फिर से कर दे रहा हूँ। देखो ये जो पूरा है आपका, ये आपके स्कोर है कि आपका स्कोर अगर इस लेके इस रेंज में आते हैं तो आपको ये वाली रैंक आपको मिल सकती है। और इसमें देखो क्या है ना, जैसे मान लो इस ये रेंज थोड़ी सी बड़ी है तो इसमें मान लो आपका स्कोर अराउंड पचपन आ रहा है, ठीक है, सॉरी आपका हाँ बेसिकली पचास के आसपास आ रहा है मान लो, तो आपका जो स्कोर है, सॉरी जो रैंक है वो आपका पंद्रह सौ से लेके चौदह सौ के आसपास रहेगी, ठीक है, मतलब मिड उसमें चला जाएगा, उस हिसाब से अपना आप कैलकुलेट कर सकते हो। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कॉलेजेस की कि किस पर्टिकुलर रैंक में कौन सा कॉलेज मिलेगा जनरल कैटेगरी के केस में, वो मैं बता दे रहा हूँ। आपको नंबर ऑफ सीट्स यहाँ पे दिखाई दे रही होंगी, इसको आप जो है टू से डिवाइड कर लो, because her college में फिफ्टी परसेंट सीट रिजर्व होती है, मतलब जितनी सीटें बचेंगी वो आपकी जनरल कैटेगरी के लिए आपका बचा हुआ सीट है, ठीक। अब इसके अंदर में देखो, अगर आपको मान लो एन एल एस I you चाहिए तो आपका जो रैंक है, ठीक है, वो वन फिफ्टी के अंदर होना चाहिए, सिंपल एज that. NALSAR चाहिए, आपका रैंक टू फिफ्टी के अंदर होना चाहिए, वेरी सिंपल। एन एल I you, उसके बाद वेस्ट बंगाल, जोधपुर और जी एन एल यू, ये जितने कॉलेज है इनके अंदर सात सौ से लेकर नौ सौ तक का रैंक में आपको यहाँ पे ये कॉलेजेस मिल सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन the fact कि कट ऑफ कितना जाता है। साथ ही में फिफ्थ राउंड तक आपको बैठना पड़ेगा या फिर वेकेंट राउंड में अगर आप जाते हो तो वहाँ पे रिस्क आपको लेके देखना पड़ेगा किस हिसाब से क्या हो रहा है। उसके बाद आपका हिदायतुल्ला और आपका यहाँ पे R G N L U, ये आपको करीब चौदह सौ से लेके पंद्रह सौ तक आपको क्लोजिंग यहाँ मिलेगी इन कॉलेजेस की। और इसमें आपको जो है उसको भी यूज़ इंक्लूड कर सकते हो, रांची को भी जो आपका है नुसरल रांची, और आपका जो मुंबई है, मुंबई का ध्यान रखना चार सौ से लेके छः सौ तक खत्म हो जाता है, because यहाँ पे मुंबई की होने की वजह से बिजनेस सेंटर है थोड़ा सा वहाँ पे, इसलिए स्टूडेंट्स वहाँ को थोड़ा सा प्रेफरेंस देते हैं, ये भी एक चीज़ है। और वहाँ पे जॉब जो होती है उसका लगने का चांस बेटर है, ऑफ कैंपस आपका, इसलिए भी थोड़ा सा प्रेफरेंस यहाँ पे दी जाती है। उसके अलावा जितने कॉलेज ये बचे हुए हैं ना आपके, इसके अंदर आप बात करो जैसे आर एम एल हो गया, आर एम एल को तो टॉप हंड्रेड में ही ये निपट जाएगा जनरल कैटेगरी में, ये जान के चलो। और जितने आपके बाकी कॉलेज हैं इनकी जो क्लोजिंग है वो आपकी दो हज़ार से लेके पच्चीस सौ तक के अंदर में खत्म होती है। मतलब आपके जो लोअर वाले एन भी है ना, या तो अगर आप वेकेंट राउंड में चले गए तो बात अलग है, लेकिन इनमें जो है आपको मिल सकता है। अब इसके अलावा जो एक चीज़ आपको समझने वाली वो ये है कि अगर आप मान लो इस बार एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपका मान लो बहुत अच्छा नहीं गया था, या आप दोबारा से तैयारी करना चाहते हो, या फिर आप मान लो फ्रॉम स्क्रैच तैयारी कर रहे हो, तो आप हमारे जो सेल्फ प्रिपरेशन कोर्स है उसमें ज्वाइन कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे हम आपको सारे के सारे सब्जेक्ट्स फ्रॉम स्क्रैच पूरा बहुत बढ़िया से पढ़ा रहे हैं। अलॉन्ग विद दैट आपको मिलेंगे पूरे पूरे सब्जेक्ट नोट्स प्रॉपर यहाँ पे एकदम ए टू जेड। उसके साथ में जो आपके मॉक पेपर्स रहेंगे उसमें हम लोग सारे के सारे जो आपके फॉर्मेट है एग्जाम के, चाहे आपका बारह दस का है, चाहे आपका जो अभी लेटेस्ट में आया था चौबीस और पाँच वाला, वो भी हम लोग रखेंगे, आपको बराबर से मॉक पेपर उसके मिलेंगे। जो आपके केस लॉज हैं, चाहे आपको लैंडमार्क हो, चाहे रिसेंट हो, चाहे जो भी ऐसा केस है जो कि आने का चांस है ज़रा भी, वो हम लोग यहाँ पे इंक्लूड करके आपको देंगे। बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है। आपको अगर बिल्कुल जिसको कहते हैं ना एक साल पूरी प्रिपरेशन बढ़िया से करनी है, यहाँ पे वैलिडिटी जो कोर्स की है वो पंद्रह महीने की है पूरी प्रॉपर। अगर आपको एनरोल करना है केवल फाइव फोर नाइन नाइन में आपको ये कोर्स मिल जाए तो आप एनरोल कर सकते हो। उसके अलावा मान लो ऐसा है कि आपको हमारे से प्रॉपर काउंसलिंग चाहिए, आपको चाहिए कि मैं डाउट सॉल्विंग भी दूं, सब कुछ करूं, आपको मतलब पूरा चीज़ अगर चाहिए, पूरा पैकेज चाहिए तो आप हमारे इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। यहाँ पे मैं पर्सनली आपके मेंटरशिप के लिए रहूँगा, पूरी फैकल्टी यहाँ पे रहेगी। आपको जो भी डाउट्स आएंगे आप उसको रिटर्न में दोगे, हम लोग उसको वीडियोस जो होते हैं उसके थ्रू बना बना के पूरी फैकल्टी यहाँ पे डाउट सॉल्व करेगी। नहीं समझ में आएगा तो दोबारा वहाँ पे बताया जाएगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, सब कुछ यहाँ पे रहेगा। अलॉन्ग विद दस जो मैंने पहले इसकी बताया वो सब कुछ ये आपका सेवन ट्रिपल नाइन में कोर्स अवेलेबल रहेगा, ठीक है। इसके हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके आगे की जो काउंसलिंग प्रोसेस होती है ना, जब वो शुरू होती है और उसमें कौन कौन सी चीज़ें जो कि ध्यान रखने वाली, उसको थोड़ा सा यार ध्यान से सुनना यह इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब आपकी काउंसलिंग शुरू होगी, सबसे पहले देखो क्या होगा ना, आपके पास आपका जो रैंक होता है ना उसका स्कोर कार्ड आएगा। उसके अंदर क्या लिखा रहेगा, उसके अंदर लिखा रहेगा कि भाई देखो मेरी जो रैंक है वो दो सौ की है और जो सीटें अवेलेबल हैं वो आपकी है मान लो दो हज़ार, जस्ट फॉर एग्जांपल दो हज़ार सीटें अवेलेबल है जनरल कैटेगरी में, तो इसमें आपको आराम से अपना वो मिल जाएगा। मान लो ऐसा है कि आपका ओबीसी कैटेगरी में आप आते हो तो उसमें लिखा रहेगा कि आपकी ओबीसी के अंदर कितनी सीटें और कितनी रैंक है, ठीक है। पीडब्ल्यूडी में हो तो उसमें भी लिखा रहेगा, एससी में हो, एसटी में हो, जिसमें भी हो, जो नंबर ऑफ सीट्स हैं और जो आपकी रैंक है वो लिखा रहेगा, ये ध्यान रखना। उसके बाद जब आपको काउंसलिंग प्रोसेस के अंदर बुलाया जाएगा ना, तो ये सोच के मत चलना कि मेरी रैंक दो हज़ार आई है, तीन हज़ार आई है, मेरी रैंक ऊपर है तो मेरे को काउंसलिंग के लिए इन्विटेशन आया, ऐसा नहीं है। सारे लोग जो भी क्लैट देता है सबको यहाँ पे इन्विटेशन जाता है कंसोर्शियम की तरफ से, because consortium is here for मतलब अपना फीस वगैरह के लिए वो है भैया, समझ के बात चलो। तो जहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि यार मेरी रैंक बहुत कम है, मैं काउंसलिंग बैठ के क्या करूँगा, डोंट गो फॉर इट, कोई फ़ायदा नहीं है। तीन, तीन, तीस, तीन हज़ार, चार हज़ार की रैंक पे अगर आप जनरल कैटेगरी में अप्लाई कर रहे हो, जबलपुर शिमला मिलेगा अगर, मतलब कोई पॉइंट नहीं बनता उन कॉलेजों में ऐसे जाके, फ़ायदा नहीं होता है। अब बात कर लेते हैं कि जो फीस वगैरह होती है वो किस तरीके से वर्क करती है, क्या होता है। देखो जब काउंसलिंग शुरू होगी ना तो वहाँ पे आपने जो आपने प्रेफरेंस लिस्ट भरी होगी ना, प्रेफरेंस लिस्ट मान लो मैं ऐसे आपको बताता हूँ, इसमें भी एक ज़रूरी बात मैं ऐड करूँगा। मान लो आपने भरा एन एल एस, ठीक है, आपका बैंगलोर, उसके बाद आपने भरा मान लो एन एल एस, ये नलसार भरा आपने आपका हैदराबाद एच, ठीक, फिर आपने मान लो भर दिया गलती से जी एन एल यू, और फिर आपने भर दिया भोपाल, मान लो ऐसे आपने करा। तो अब क्या होगा, मान लो मान लो यार मेरी रैंक अगर दो सौ की है, ठीक है, और मेरे को यहाँ पे चांस है भोपाल मिलने का, ठीक है, लेकिन जो प्रेफरेंस आपका पहला प्रेफरेंस उसके हिसाब से आया, आपको सीधे जी एन एल यू यहाँ पे अलॉट कर दिया गया, ठीक है, बिकॉज आपने प्रेफरेंस इसमें जी एन एल यू पहले डाला था, भोपाल बाद में डाला था। तो आप दो सौ की रैंक पे अगले उसमें जब राउंड में जाओगे आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हाँ मेरे को नलसार मिल सकता है, लेकिन आप भोपाल के लिए मत एक्सपेक्ट करना, भोपाल आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, बिकॉज वो प्रेफरेंस इसमें नीचे है, नीचे जाना अलाउड नहीं होता है, जो आपने भरा है वही चलेगा, ठीक है। और यहाँ पे क्लैट आपको चेंज करने का ऑप्शन नहीं देगा, पिछले पहले होता था कि चेंज हो जाता था आफ्टर द एग्जाम, अब आपने जो प्रेफरेंसेस एग्जाम के पहले भरी है ना वही प्रेफरेंसेस यहाँ पे वर्क करेगी, you can not change it. और इस पूरे झमेले से निकलने का तरीका इसका क्या रहता है वो भी मैं आपको बता दूं। मान लो आपको भोपाल ही चाहिए तो आप क्या करोगे, मुझे पता है कि भाई रैंक मेरी 200 की है, मेरी रैंक अच्छी है, भोपाल वैसे तो सारे कॉलेजेस जो होते हैं वो अपना वेकेंट राउंड में निकालेंगे, उसमें आप जाके आराम से एडमिशन ले सकते हो। कुछ कॉलेजेस होते हैं जैसे कि मान लो एनएलएस है और आपका बैंगलोर है, सॉरी नलसार है, बैंगलोर और हैदराबाद, ये लोग वेकेंट राउंड में जल्दी नहीं निकालते हैं, तो इनको आपको स्पेसिफिकली मेल डालना पड़ेगा कि हाँ भाई मेरा रैंक यहाँ पे 150 का है, 200 का है, मैं यहाँ पे इस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहता हूँ, लेकिन मैंने अपने जो मेरा वो थी प्रेफरेंस लिस्ट उसमें गलती मैंने कर दी सर, तो मेरे को प्लीज़ जैसे ही यहाँ पे सीट खुलता है आप मुझे बता देना। तो वो लोग जैसे ही बिना आपका आ, वो खोले वेकेंट राउंड का वो खोले, वो आपको सीधे डायरेक्ट बुला लेंगे कि भाई तुम एडमिशन ले लो आके, बिकॉज तुम्हारी रैंक अच्छी है, तुम वर्दी कैंडिडेट, तुम आ जाओ। यहाँ पे ऐसे काम करता है। और बाकी अगर आपको ऐसे नॉर्मल में करना है तो आप बस वेकेंट राउंड का वेट करो, वहाँ पे वो लोग बताएंगे कि भाई वेकेंट राउंड खुल चुका है, इतना इतना इसकी फीस है, भरो, और फिर उसके बाद वो वेकेंट राउंड में आपको काउंसलिंग में वो सीट के लिए बोलेंगे। अब काउंसलिंग के अंदर का थोड़ा सा मैं फीस का स्ट्रक्चर और काउंसलिंग कैसे वर्क करती है, फ्रीज क्या होता है, फ्लोट क्या होता है, वो थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ, सुनना ध्यान से। होता क्या है कि जब आप काउंसलिंग में बैठने जाते हो ना पहली बार, फर्स्ट राउंड के पहले आपसे कहा जाएगा काउंसलिंग फीस भरो भैया आके तुम, ठीक है। और काउंसलिंग फीस जो होती है वो आपकी होती है तीस हज़ार जनरल कैटेगरी के लिए और बीस हज़ार रुपये होती है रिजर्व कैटेगरी के लिए, ठीक है। और ये होती है at the time of registration, कि जब आप फैसला लेते हो कि हाँ यार मेरे को काउंसलिंग में बैठना है, मैं ये देखना चाहता हूँ कि मेरे को क्या क्या कॉलेज ऑफर हो रहे हैं, तो ये फीस आपने भर दिया और ये आपकी रिफंडेबल होती है। अगर मान लो आपने फर्स्ट राउंड या जो आपका फिफ्थ राउंड होता है उससे पहले आपने एग्जिट ले लिया तो आपका ये फीस रिफंडेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद जो दूसरी फीस आपको भरनी होती है ना वो होती है आपकी कंफर्मेशन फीस। अब इस फीस को समझने के पहले आपको फ्रीज और फ्लोट समझना पड़ेगा। अब देखो स्टूडेंट्स क्या होता है, मेरे को फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में मेरा मनचाहा कॉलेज मिल गया, मेरे को मान लो चाहिए था कि भोपाल चाहिए था, मान लो मेरे को भोपाल मिल गया फॉर इंस्टेंस, तो मैं उसको उठा के फ्रीज कर दूंगा। फ्रीज करने का मतलब ये होता है कि आप सेटिस्फाइड हो कि भैया मेरे को ये कॉलेज अलॉट हो चुका है और अब आप इसके आगे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हो, तो फिर आप जाओगे और आपकी ये जो कंफर्मेशन फीस है बीस हज़ार की, आप वो भर दोगे, और जो आपकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस है ना दो लाख रुपए या जितना भी है, वो आपको एक स्पेसिफाइड डेट तक भर देना है। ये सिंपल सिंपल फंडा यहाँ का है, स्पेसिफाइड फीस भरो और आगे बढ़ो, एज सिंपल एज दैट. वो होता है आपका फ्रीज ऑप्शन, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा है कि आप मान लो सेटिस्फाइड नहीं हो, मान लो आप कहते हो मेरे को भोपाल नहीं चाहिए यार, मेरे को ना नलसार चाहिए, तो मैं एक राउंड और बैठूंगा। उस केस में क्या होगा, आपको भरनी है कंफर्मेशन फीस। अब ये जो कंफर्मेशन फीस है बीस हज़ार रुपये, ये जब आप भरोगे ना तो ये रिफंडेबल नहीं होता है। मतलब ये है कि सेकंड राउंड में मान लो आपको नलसार नहीं मिला, आप तीन राउंड और बैठे रहे, पांचवें राउंड तक बैठे रहे, या मान लो आपने कहा कि यार मेरे को बेटर कॉलेज मिल रहा है, सेकंड राउंड के बाद मैं हटना चाहता हूँ, मान लो मेरे को कहीं मान लो बी एच यू में एडमिशन मिल रहा है, कुछ भी हो रहा है, आपका बीस हज़ार रुपये फॉरफिट होगा ही होगा, चाहे जो हो जाए। तीस हज़ार रुपये तो आपको वापस मिल जाएंगे काउंसलिंग फीस के, कंफर्मेशन फीस आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। तो कंफर्मेशन फीस बीस हज़ार रुपये का ये जान लेना, फ्लोट अगर ले रहे हो ना कि मेरे को एक बेटर चाहिए तो उसके लिए हो गया। और उसके बाद जो अगली चीज़ है ये है कि जैसे पिछली बार क्या हुआ था ना, आप अगर फ्लोट कर रहे हो कि आपने कहा कि चलो भाई ये पर्टिकुलर जो कॉलेज है इसको मैं यहाँ पे कंफर्मेशन फीस बीस हज़ार रुपये दे के अपनी ये वाली सीट लॉक कर लो, मतलब भोपाल वाली सीट मैंने लॉक कर दी और इसके बाद मैं नलसार के लिए वेट करने को तैयार हूँ, तो आपकी वो भोपाल वाली सीट कहीं जा नहीं रही है, it will be there, ठीक है। कंफर्मेशन फीस इसी बात की होती है कि वो भोपाल वाली सीट आपकी कहीं नहीं जाएगी। और अगर थर्ड राउंड जब शुरू होता है तो आपको भोपाल को पूरी यूनिवर्सिटी फीस भरनी पड़ेगी थर्ड राउंड से। अगर आपने थर्ड राउंड में कहा कि मेरे को फ्लोट करना है फोर्थ राउंड के लिए, तो पूरी दो लाख रुपए फीस भरनी पड़ेगी। और अगर मान लो आप फोर्थ राउंड में निकलते हो तो आपकी यूनिवर्सिटी फीस जो है, आपने पूरी फीस भरी है वो वापस हो जाएगी, काउंसलिंग फीस वापस हो जाएगी, लेकिन कंफर्मेशन फीस जो बीस हज़ार रुपये है वो वापस नहीं होगी, ध्यान रखना, ठीक। ये हो गया आपका पूरा काउंसलिंग का प्रोसेस ए टू जेड कि कैसे वर्क करता है। पांचवें राउंड तक क्या होगा, पांचवें राउंड तक आपके पास ऑप्शन रहेगा कि भाई पांचवें राउंड में फाइनल आपको दे दिया गया कि आपको भाई अब भोपाल ही मिल रहा है, इसके ऊपर आपकी चांस लग नहीं रही है, तो आप या तो एग्जिट कर लो और या तो आप जो कॉलेज दिया है उसके अंदर चले जाओ, अपने यूनिवर्सिटी फीस भरो और लेके खिसको यहाँ से। तो अगर आपने एग्जिट करा तो as I said confirmation fees forfeit हो जाएगी, आपकी काउंसलिंग फीस और यूनिवर्सिटी फीस आपको जो है वापस मिल जाएगी। कंफर्मे-, जो कंफर्मेशन फीस है वो फॉरफिट आपकी होनी ही होनी है, चाहे जो कर लो, ठीक है। That is a gamble you have to take, बराबर बात। अब इसके अलावा जो आपका काउंसलिंग प्रोसेस होता है, अगर मान लो आप एग्जिट कर लेते हो तो फिर आपके पास वेकेंट राउंड का पूरा मुद्दा आता है, वो अपना एक पूरा डिफरेंट मैटर है, डिफरेंट टॉपिक है, उस पर मैं कभी अलग वीडियो बनाऊंगा। लेकिन जो उसका बेसिक फंडा है वो यही है, हर जो यूनिवर्सिटी होती है उसके बाद ना वो अपना अपना निकालती है कि भाई देखो हमारे यहाँ मान लो एन यू जे एस में पाँच सीटें खाली हैं, इस पर्टिकुलर कैटेगरी की एक है, इस पर्टिकुलर की दो है, जनरल की तीन है, जिस जिस कैंडिडेट को यहाँ पे भरना है आए, पैसा भरे और भरो और अपना करो, ठीक है। पैसा भरोगे फिर वहाँ पे जो है यूनिवर्सिटी अपने हिसाब से दो तीन चार दिन या एक हफ्ते में निकाल के दे देती है कि भाई इन इन कैंडिडेट्स का वेकेंट राउंड में हमारा हो गया, आए एडमिशन ले और अपना खिसके, ये रहता है। वेकेंट राउंड का सिंपल सिंपल फंडा आपको समझ में आ गया होगा, ऐसे वर्क करता है। और फ्री ऑफ फ्लोट में ऐसे, और ऐसा नहीं है कि वेकेंट राउंड में आप केवल एक कॉलेज का भर सकते हो, आप चाहे जितने कॉलेजेस में वेकेंट राउंड में भरना भर सकते हो। कुछ कॉलेज होते हैं जो कि एक रैंक दे देंगे कि भैया केवल छह सौ की रैंक तक वाले बंदे ही अप्लाई करें, उसके नीचे वाले बंदे अप्लाई नहीं करें। कुछ कॉलेजों में होता है, सब में बाकी में नहीं होता है। और ज़्यादातर जो आपके कॉलेज होते हैं भोपाल से स्टार्ट जब होता है ना, सबके सबके अंदर वेकेंट राउंड में सीटें आती ही आती हैं, that is a fact, ठीक, ये हो गया। अब इसके बाद देखो अगर ऐसा है कि ये पूरा जो फंडा मैंने आपको समझाया इसमें आपको हो रहा है कि यार रैंक मेरी बहुत कम है, मेरे को समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूँ, आपके पास क्या ऑप्शन है?
आप क्या कर सकते हो उसके लिए मैं आपको बता दूँ, पहला तो आपका ये ऑप्शन है कि आप सीयूईटी का एग्जाम दो, और सीयूईटी के एग्जाम जो है आपका वो होगा कब, मार्च 11 से लेकर मार्च 28 के बीच में होगा। इसके लिए आराम से अभी 3 महीने का टाइम है, तैयारी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इवन आप चाहो तो Sambhav Law में आप 3500 का कोर्स है हमारा, सीधे सीधे एनरोल करो, सेल्फ प्रिपरेशन करो, कोई दिक्कत नहीं है। सारे लेक्चर मॉक पेपर 30 पूरा देंगे, पढ़ो आके, कोई दिक्कत नहीं है, और अपना एग्जाम दो। और दिल्ली यूनिवर्सिटी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी और आपका जो टिस है वो भी आपको मिलेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे आप जा सकते हो। यहाँ पे 81,000 में आपका पूरा बढ़िया एलएलएम होता है, बाकायदा यहाँ पे जो प्लेसमेंट होती है टाटा, डेलॉइट, अच्छी अच्छी कंपनीज में आपको यहाँ पे डायरेक्ट प्लेसमेंट मिलता है टिस के अंदर। दिल्ली यूनिवर्सिटी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के बारे में मुझे बता बताने की जरूरत नहीं, काफ़ी बढ़िया कॉलेजेस हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, one of the top universities यहाँ के जो लॉ फैकल्टी बहुत ही बढ़िया है। जुडिशरी की प्रिपरेशन के हिसाब से आप बात करो बहुत ही बढ़िया है। बीएचयू के अंदर तो 1 ईयर एलएलएम भी ऑफर होता है, टिस भी यहाँ पे 1 ईयर एलएलएम ऑफर करता है, और इनकी जो वैल्यू है डिग्री की वो एनएलयूज़ के बराबर में है, तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे आराम से सोच सकते हो अपना एलएलएम करने का, तैयारी करने का। साल भी आपका वेस्ट यहाँ पे मोर और लेस नहीं होगा, बिकॉज जो दोनों का ही काउंसलिंग है ना वो आपका जून तक जाएगा ही जाएगा। तो it is up to you कि आप सीयूईटी की तैयारी करना चाहते हो कि आप क्या करना चाहते हो। और अगर मान लो आपको सीयूईटी देने का मन नहीं है, then there are 3 recommendation of private colleges जो कि काफ़ी अच्छे हैं। यहाँ पे आपका एडमिशन क्लैट के स्कोर के बेसिस पे होता है, तो स्टूडेंट्स इसके बारे में भी सुन लो। पहली आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो है आपकी निरमा यूनिवर्सिटी, काफ़ी बढ़िया यूनिवर्सिटी है। इसके अंदर आपका 30 सीटें रहती हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अंदर इसका होता है। फीस यहाँ की 2 लाख की है, यहाँ पे भी आप जा सकते हो। दूसरी है आपका जिंदल, इसके बारे में आपको पता ही होगा, जिंदल, ओपी जिंदल के बारे में काफ़ी बढ़िया यहाँ पे कॉलेज है। यहाँ पे हर तरीके की स्पेशलाइजेशन ऑफर होती है। यहाँ पे आपकी जो, अ, एलएलएम है वो भी आपकी रेजिडेंशियल भी होती है, नॉन रेजिडेंशियल भी होती है, मतलब आप घर बैठे भी कर सकते हो और कॉलेज में जाके भी कर सकते हो। और यहाँ पे भी CLAT PG का स्कोर वैलिड होता है, यहाँ पे भी आप एडमिशन ले सकते हो। और लास्ट में है आपका नारसी मोनजी, यहाँ पे भी आपको जाना है, यहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया फैकल्टी, बहुत ही बढ़िया सब कुछ है। यहाँ पे स्पेशलाइजेशन और नंबर ऑफ सीट्स मैंने मेंशन करी दी, 30-30 सब में है। 2 लाख रुपए की यहाँ पे फीस है और CLAT PG के स्कोर पे यहाँ पे सीधे सीधे होता है, एक शायद इंटरव्यू वगैरह भी होता है थोड़ा सा, तो वो डिपेंड करता है कि आपका कैसे उसमें बनता है। अपार्ट फ्रॉम दैट मान लो अगर आपको मुझसे काउंसलिंग अलग से चाहिए तो आप मेरे को इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, nine triple five eight nine six nine zero eight. यहाँ पे मैं अवेलेबल हमेशा रहता हूँ, तो यहाँ पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। I will be there for your help, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। मान लो आपको कोर्सेज में एनरोल करना है, कुछ भी करना है, you can contact me here. Apart from that I wish you the very very best of luck for your success. Bye.